हेलो बच्चो आपका इस चैनल में स्वागट है आज मैं आपको कराऊंगा क्लास 7th मैथ और एक्सरसाइज 3.3 रहेगी अध्याय का नाम है इसमें आंकडों का प्रबंधन तो इसमें प्रसनावली 3.3 हम करेंगे तो इसमें आपके पास है फर्स्ट क्वेश्चन निमन लिखित प्रसनों के उत्तर देने के लिए आक्रती 3.3 में दिये दंड आलेक का प्रियोग कीजिए तो इसमें आक्रती 3.3 जो दियो हुए है तो वो देखिए आप तो इसमें आक्रती है जैसे यह 3.3 दियो हुए है तो इसमें आक्रती में दिया हुआ है कि विद्यार्थी दियो है एक तरफ और एक तरफ दियो है जैसे निचे कुट्टे दियो है बिलियां खरगोस हैंस्टर और अन्य और ये विद्यारती दियो है 0, 10, 20, 30 इस तरह तो ये प्रसंद पूछ रहा है कि कौन सा पालतू पसू अधिक लोग प्रिया है एक तो इसने प्रसंद पूछा है question number 1 में पहले का जो पहला पार्ट है कौन सा पालतू पसी सबसे जादा पाला हुआ है बच्चों ने और कितने विद्यारतियों ने कुत्ता पाला हुआ है एक तो ये पूछना है कितने विद्यारतियों ने कुत्ता पाला है और एक कौन सा पालतू पसे अधिक लौख प्रिया है तो इसमें देखिए चित्र में देखिए देखो इसमें सबसे अधिक बिलियां जो है वो दस बिलियां पाली गई है बच्चों के द्वारा और तो इसमें पहले का उतर तो आजेगा बिलियां और दूसरे का उतर क्या आएगा इसने पुछ है कुता कितने ब आब इसमें देखिए आप ब्लैक बोर्ड पे देखिए तो फस्ट क्वेस्ट का फस्ट पार्ट आजेगा क्वेस्ट नमबर वान ए भाग तो अंसर आजेगा इसमें यह पूछाए कितने कौन सा जानवर सबसे अधिक पाला गया है तो आप इस चितर में देखिए बिलिया सबसे अधिक पाली गई है तो पहले का उत्तर आजेगा बिलिया ठीक है बिलिया और दूसरा पहले का ही दूसरा कोश्ट नहीं बीपार्ट इसने पुछा है कुत्ता कितने बच्चों ने पाला हुआ है तो कुत्ता देखो आठ विदा रहता है ठीक है फिर नेक्स्ट कोश्चन पर चलते हैं हम सेकेंड कोश्चन है आपका उपर देखो इसमें फिर्स्ट कोश्चन हो गया सेकेंड निमन लिखी दंड आले को पढ़िये और एक पुस्तक भंडार द्वारा पांच करमागत वर्सों में बेची गई पुस्तकों की संख्या दर्साई है और इन प्रसनों के उत्तर दीजिए तो पहला प्रसन है कि वर्स दूसरे का क इसका ए पार्ट है जो जो तो इसमें आप ये कौस्टन नोट कर लीजिए इसने पुछ है कि वर्सों उनीचो नवासी नभे और बानवे में में कि वर्स दूसरे कि नवासी नब्बन उनीचो बानवे में मैं कितनी पुष्टकें बेची गई कितनी पुष्टकें बेची गई 1992 में तो आप यह चितर देखिए तो इसका question है इसका answer आएगा 1989 में कितने 1989 में देखना है हमने तो यह चितर आप देखिए आकरती 3.1 आपको दिखाई दे रही होगी तो इसमें 1990 में देखो कितने 180 के आसपास है यह 100 और 200 से थोड़ा कम है तो 180 के आसपास आएगा और यह 180 के आसपास किताबें बेची गई है और 1990 में देखो कितने है यह लगबग यह 500 से थोड़ा कम है और 400 से उपर है तो यह लगबग आपके पास 480 के आसपास किताबें बेची गई है 1990 में और 1992 में देखिए 1992 में यह किताबें है 1992 में बेची गई तो यह यहाँ पर देखो यह आपके पास लगबग 200 से थोड़ा सा उपर है तो 225 के आसपास किताबें बेची गई है 1992 में ठीक है तो यह बेची गई किताबें है ठीक है तो इसमें आप देखिए ब्लैक बोर्ड पे आप इसकांसर 1989 में 180 किताबें बेची गई है 1990 में 404 किताबें बेची गई है और 1992 में 205 किताबें बेची गई है तो आप उसके बाद आपके पास है इसी में से चोथा कोश्चन आपके पास आएगा ना इसी का सेकिंड पार्ट है किस वर्स में लगबग 474 पुस्तकें बेची गई और किस वर्स में 225 पुस्तकें बेची गई तो यह देखो 474 पुस्तकें और 225 पुस्तकें किस वर्स में बेची गई तो यह आपका अंसर आजेगा दूसरे का second part है जो तो उसका अंसर यह आजेगा 1990 में 474 पुस्तकें बेची गई और 1902 में 250 पुस्तकें बेची गई ठीक है और दूसरे का ही 3rd part किस वर्स में 200 से कम पुस्तकें बेची गई किन वर्सों में 250 से कम पुस्तकें बेची गई तो यह आपको चीतर दिखाता हूँ मैं तो 250 का मतलब है यहां और इससे कम पुस्तकें किस किस वर्स बेची गई देखो तो इसमें देखो एक तो 1989 में बेची गई है 250 से कम पुस्तकें और 1 1992 में बेची गई है ठीक है तो यह 2 वर्स आजेंगे तो ये एक तो दूसरे का तीसरा भाग जो है ब्लैक बोर्ड पे देखी अंसर तो इसमें 1990 में 1989 में और 1992 में 250 पुस्तकों से कम पुस्तकें बेची गई क्योंकि इस वर्ष में 180 है इसमें 200 पच्ची है ठीक है फिर उसके बाद आपका अगला कोश्चन है इसी का फॉर्थ पार्ट है जो क्या आप सबस्ट कह सकते हैं कि 1989 में बेची गई पुस्तकों का अकलन किस परकार करेंगे तो 1989 में पुस्तके कितनी बेची गई 180 ठीक है तो 180 पुस्तकें बेची गई है 1989 में तो इसका चोथे पार्ट में आजेगा 1989 में कितनी पुस्तकें बेची गई है 180 180 के लगबग है यह एक सब चत्र होंगी 180 होंगी ठीक है तो यह दूसरा क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है फिर उसके बाद आपका थार्ड क्वेश्चन आता है तो थार्ड क्वेश्चन में देखिए 6 विभिन कक्षाओं में विदार्थियों के नीचे संख्याएं दी गई है इन आंकड़ों को एक दंड आरेक द्वारा निरूपित करना है तो यह आंकड़े दी हुए हैं दंड आरेक बनाना है तो अब मैं दंड आरेक बना देता हूं इसका तो इसमें देखिए आप ये इसका गराक बन गया है दंड आरेक तो हमने इसमें आकड़ों का दंड आरेक खेंचना है तो दंड आरेक देखिए इस तरह से होता है इसमें आपके पास हमने क्या किया यहां पर कक्षा ली हुए है फिफ पांच वी कक्षा छटी सात्वी आठ्वी नोवी दस्वी कक्षा ली है और उसके बाद हमने यहां पर विदार्थियों की संख्या ली है विदार्थियों की संख्या में हमने एक जो इकाई है यानि एक निसान तक 20 विदार्थि है तो इसमें इकाई लेनी पड़ती है एक इकाई जो है 20 विदार्थियों के बराबर है तो यह 20 विदार्थि यहां पर 40, 60, ठीक है 80, 100, 120 और 140 विदार्थी हमने ले हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा विदार्थी 135 है तो हम क्या करेंगे 140 तक ले लेंगे ठीक है अब यह कहता है जो पांचवी कक्षा है उसमें देखो विदार्थी कितने है 135 तो पांचवी कक्षा का जो हमने यह स्तंब है तो यह हमने 135 तक ले जाना है यानि 140 से थोड़ा कम 135 ठीक है क्योंकि 135 विदार्थी है पांचवी में छटी में 120 विदार्थी है तो 120 किसी तक लेके आगे साथी में तो यह हमारे पास यह मिना एक तरह से बिल्डिंग्स है ठीक है तो बिल्डिंग आप इसको मान सकते हो जितनी कक्षाम विदार्थी है उतनी उन्ची बिल्डिंग आपने बनानी है ठीक है तो यहां पर असाती में 95 विदार्थी है तो 100 से थोड़ा कम आठी में 100 विदार्थी है नाइट में 90 विदार्थी है सो से कम और दस्वी में असी विजार थी है ठीक है तो इस तरह से हमने एक ग्राफ बना लिया अब इसमें पूछ रहा है कि आप स्केल किस प्रकार चुनेंगे तो स्केल हमने जो चुनी है थाड का यह पार्ट है जो एक इकाई हमने लिए है व्राबर बीस ट्ूडेंट या विजार थी ठीक है तो 20 विजार थी हमने एक इकाई के वराबर लिए है किस कक्षा में विद्यारतियों की संख्या अधिकतम है और किस में नियुंतम है तो किस विद्यारती है जो सबसे उंचा है तो यहां पांचवी कक्षा में सबसे उंचा ही है 135 तो बीव पार्ट में जो है भीव का हमारे पास first question है तो किस कक्षा में सबसे अधिक है फिफ्ट में अधिक है ठीक है और किस कक्षा में सबसे कम है सबसे कम किस कक्षा में है तो सबसे कम देखो 80 विजारती 10 कक्षा में है सबसे कम तो 10 तैंथ में सबसे कम है ठीक है फिर इसी का ही second part है जो third का B part का second question छटी कक्षा के विदार्थियों की और 8 वी कक्षा के विदार्थियों का अनुपात ग्यात कीजिए ठीक है तो कक्षा 6 में विदार्थी कितने है 120 तो अनुपात निकालना है जिसमें 6 में है 120 और जितने 8 में है 100 तो 120 बटे 100 करेंगे तो इसमें 0 से 0 कट जाएगी और ये 6 और इनिचे 5 तो आपके पास 6 अनुपात 5 आपका अंसर आजेगा तो ये भी अंसर है ये भी अंसर है ये भी और ये भी तो ये आपका थर्ड कोस्टन हो गया है इसमें ठीक है तो उसके बाद आपके पास 4 कोस्टन आता है तो एक विदार्ती के प्रथम सरक्रiosa का प्रदर्षन है तो प्यूक्त स्केल चुनकर एक 12 दंडारेख मनाना है तो ये जो दंडारेख था ये सिंपल दंडारेख था वो 12 दंडारेख बनेगा दोहरे में हम एक साथ दो-दो मिनारें इकठी करते हैं, खड़ी करते हैं, दो-दो बिल्डिंग्स खड़ी करते हैं, तो चलिए मैं ये बना देता हूँ, इसका दोहरा दंडारेक, इसमें देखिए आप, ये आपके पास हमने ये बना दिया है, इसमें हमने दंडारेक बनाना था, किस तरह का दंडारेक खेंचना था? दोहरा, दोहरा दंडारेक खेंचिये, कैसा? दोहरा, दंडारेक खेंचना है, तो हमारे पास दोहरा दंडारेक हमने बनाया है, तो इसमें हमने इदर सब्जेक्ट लिये हैं, जैसे इंगलिस है, हिंदी, गनित, साइंस और समाजी, ठीक है? और यहां हमने अंक ले लिया है, इसमें अंक में हमने क्या किया है एक ही काई को दस अंक मान लिया है यानि यह दास बीस तीस इस तरह से ले लिये हैं और दोहरा दंड आरेख का मतलब क्या होता है English के एक ही subject के दो हमने building खड़ी की है Hindi की दो building खड़ी है सभी की दो-दो building खड़ी है दो-दो दंड आरेख बनाए है सभी के ठीक है तो अब इसमें देखिए जो English है उसके अंक देखे कितने है जो dotted वाड़ा है ये stump ये प्रथम सत्र के अंक है इसमें और जो दूसरा खाली है जो मिनार वो द्वीतिय सत्र के इसमें अंक हम डालेंगे ठीक है तो इसमें देखो English में 67 पहले सत्र में पहले सत्र में कितने है इस 67 अंक यानि 60 और 70 के बीच में 60 और 70 के बीच में 67 67 और इसमें आगे आपके पास 70 खीक है तो English में इसी तरह हिंदी में 72 और 65 पहले सत्र में आए 72 ये 72 है 70 से थोड़े से जादा और हिंदी में आए कितने आए 65 तो 60 और 70 के बीच में 65 अंक आगे तो इसी तरह से हमने बाटी मैथ में लिखे हैं साइस में और SST के लिखे हैं तो आप इसमें कोश्चन पूछ रहा है ये किस विश्या में विदार्थी ने अपने प्रदर्शन में सबसे अधिक सुधार किया यानि किस कौन साइस विश्या है जिसमें पहले कम नंबर थे और फिर बाद में जादा अंक आगे तो इसमें देखिए मैथ में जो है पहले 90 थे फिर 95 हो गया है तो पहले कोश्चन का अंसर आजेगा फॉर्थ कोश्चन नंबर 4 का फर्स्ट पार्ट इसमें आजेगा गनित गनित में उसने अच्छा सुधार किया है क्योंकि परथम सत्र यानि पहले समेस्टर में उसके कितने थे 90 थे और फिर 95 हो गया फिर उसने कहा किस विश्या में सबसे कम सुधार हुआ है तो सबसे कम सुधार किसमें हुआ है देखो हिंदी में हुआ है पहले उसके जाधा आंक थे और फिर उसके काम हो गए तो सबसे कम सुधार किसमें हुआ है यानि हिंदी में हुआ है नहीं सबसे कम सुधार सुधार में का मतलब है यानि बढ़ने होने चाहिए हैंके उसमें भी तो इसमें इंग्लिस में आ जाएगा आपके पास यानि जैसे आपके पास इंग्लिस में 67 पहले अब 70 हो गया है ठीक है और तीन ही अंक बड़े हैं इसमें बाकी में तो 88 से 59 हुए हैं 81 से 85, 73 से 54 73 से 54 यानि दो अंकों का सुधार किसमें हुआ है देखो विज्ञान में हुआ है तो विज्ञान में ये समाजिक विज्ञान में केवल दो ही अंक बड़े हैं तो सबसे कम सुधार जो है समाजिक विज्ञान में आएगा समाजिक विज्ञान में केवल दो ही अंकों का सुधार हुआ है और ये फिर प्रसं पूछ रहा है कि तीसरे question में, इसी के part में, क्या किसी विशय में प्रदासन निचे गिरा है, तो किस में निचे गिरा है, तो वो गिरा है हिंदी में, तो हिंदी में पहले ज्यादा नम सतर थे फिर उसके 65 हो गे, तो हिंदी में गिरा है भई, ठीक है, हिंदी में, तो ये आपके पास हो गया है question number 4 complete खिर उसके बाद question number 5 देखिए किसी कलोनी में दिये गए सर्वेक्षन से प्राप्त आंकड़े हैं तो इसमें पसंदिदा खेल देखना और भाग लेना कre ुप्यूंक्त स्केल तो मैं हमने दोह राधारे खिंचना हैं तो इसमें कौन सा खेल सबसे अधिक लोक प्रिया है और खेलों को देखना अधिक पसंद किया जाता है या उसमें भाग लेना तो यह पूछा गया है कौन सा खेल सबसे अधिक लोग प्रिया है यह आपने खुद बनाना है दोहरा धंडार एक तो इसमें क्या करना है आपने मैं थोड़ा बता देता हूँ आपको तो इसी तरह से बनाना है आपने यहां खेल लिखने है क्रिकेट बास्केट बॉल तैरना होकी और खेल कुद ठीक है फिर यहां पर आपने देखना यहां पर एक तो लिखना है देखना देखना के लिए डोटिट कर देना है और दूसरा लेना है भाग लेना भाग लेने वाले में एक हाली छोड़ना है अपने ठीक है फिर यहां पर आपने विदार्थियों की संख्या लिखनी है विदार्थियों की संख्या की scale आपने बना लेनी है लगबग 100- 100 की बना लेनी है जैसे एक एकाई ब्राबर 100 विदार्थी ठीक है तो यहां जेगा 100-200-300 से ज़्छाबव 1314 क्योंकि 1200 तक जाना है तो 2330 के क्योंकि सबसे ज़्यादा 1240 है तो उसी तरह से आपने क्या करना है कितने विद्यार्ति देखते हैं और कितने भाग लेते हैं Cricket में फिर कितने Basketball में economy खेलते हैं इस तरह से आपने बनाना है और questions के answer मैं आपको बता देता हूं इसके question के answer क्या बनेंगे इसमें question number 5 के answer जो है कौन सा खेल सबसे अधिक खेला यह देखना पसंद करते हैं question है कौन सा खेल अधिक सबसे अधिक लोग प्रिया है लोग प्रिया का मतलब देखा जाता है तो सबसे अधिक तो देखो देखा जाता है 1240 विदार्थी जो है बच्चे cricket क्रिकेट खेलते हैं cricket देखने हैं तो सबसे अधिक पसंदिद्धा खेल है वो क्या है cricket है cricket ठीक है और सबसे अधिक खेलना पसंद करते हैं या देखना तो आप देखिए देखने वाड़े बच्चों की संख्या जादा है और खेलने वाड़ों की कम है तो इसका दूसरा पार्ट आजेगा आपका अंसर तो देखना जादा पसंद करते हैं और खेलना कम करते हैं ठीक है तो इसमें यही question पुछा गया था कि खेलनों को देखना दूसर गया जाता है ठीक है बच्चोड आब उसके बाद च्छटा ऋच्ट कुस्चन है क्हीं पास जटेगा पूस्चन में आपके पास कि साहनी है तो इसमें आपके पास सुरू-सुरू में सार्णी दिये गई है तो इसमें question जो है ये question आप देख सकते हो question आप note कर लीजिए पहले फिर उसके बाद जो सार्णी है आपके पास सुरू-सुरू में दिये हुई है एक दूसरे तीसरे पेज पे दी हुई है तो दी हुई ती थी पर किस नगर में नियूनतम अधिकतम तापमान का अंतर सबसे अधिक है तो छटे का जो फर्स्ट पाट है तापमान में अधिक अंतर और दूसरा question का क्या answer बनेगा कौन सा नगर सबसे गरम कौन सा सबसे ठंडा सबसे गरम तो इसमें ये question दिये गए हैं और इन questions को आप पढ़ लेजिए और मैं आपको सानी भी ले जाता हूँ जो सानी 3.1 है तो सानी 3.1 है जो इसमें है आपके पास अध्याय जो सुरू होता है जब तो ये सानी 3.1 दियू हूई है इसमें तो इसमें ये सानी 3.1 है देखिए ठीक है तो अब whiteboard भी देख लेते हैं question मैंने लिख ली हैं इसमें तो इसमें सबसे question पहला है तापमान में सबसे अधिक अंतर यानि ऐसा कौन सा सहर है जिसके तापमान में सबसे अधिक अंतर है सबसे अधिक अंतर देखें किसका है इसमें 38 और 39 और 37 26 28 21 तो जिसका अंतर सबसे अधिक है तो वो हमने देखना है तो छती और इसमें 28 28 10 कंतर है 10 कंतर है जम्मू में देखो सबसे अधिक अंतर है 41 डिगरी जम्मू में जम्मू का जो है सबसे अधिक अंतर है कितना है 41 माइनस 41 माइनस 26 डिगरी तो सबसे अधिक अंतर इसका है 41 माइनस 26 डिगरी का अंतर कितना हो गया तो यह 15 डिगरी का अंतर है तो सबसे अधिक अंतर जो है तापमान में जम्मू के तापमान है सबसे अधिक तम तापमान और नियूंतम तापमान में ठीक है फिर उसके बाद ये कह रहा है सबसे गरम कौन सा है सबसे ठंडा कौन सा है तो सबसे गरम जो है जिसका सा तापमान सबसे अधिक है तो जम्मू सबसे गरम है और सबसे ठंडा कौन सा है सबसे ठंडा जिसका तापमान सबसे कम है तो 21 डिगरी जो है बैंगलूरू का तापमान है तो सबसे कम तापमान बैंगलूरू का है तो यहां बैंगलूरू आजेगा फिर उसके वाजे कहता है नगल जिसका अधिकतम तापमान दूसरे के नियूंतम से कम है यानि ऐसा कौन सा वो है जिसका तापमान अधिकतम तापमान जैसे बेंगलूरू का ठाइश डिगरी है और जैपुर्स का नियुनतम तापमान 29 डिगरी है तो जो आपके पास बेंगलूरू है बैंगलूरू का तापमान अधिक्तम तापमान जो है दूसरे से नियुन्तम है तो इसमें बैंगलूरू आजेगा और फिर उसके बाद ये कहने नियुन्तम अधिक्तम तापमान में सबसे काम अंतर किसका है यानि सबसे काम अंतर है जैसे मुंबई 327 है तो मुंबई का ही आएगा सायद इसमें सबसे कांत आपमान में अंतर तो मुंबई आपने लिखना है मुंबई इसका अंसर आजेगा ठीक है तो ये आपके सबी कोस्चन हो गए है कोस्चन नमबर 6 ता ये एक्सेसारी 3.3 कम्पलीट हो चुकी है तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आपने इसको लाइक करना है कैनल को सब्सक्राइब कर लेना है अगर नहीं किया और घंटी के बटन को दबाना है ताकि अगली वीडियो आपके पास स्वैम ही पहुंच जाए धन्यवाद जैहे